Hello Friends, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने pharmaceutical inorganic chemistry के द मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो b pharmacy 1st semester के लिए ऑलरेडी हम जो अपने तीन सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Cover कर चुके हैं, वो वीडियोस आपने नहीं देखी हो जाके जरूर से आप लोग चेकआउट कर लेना। तो अगर इस सब्जेक्ट के बारे में हम बात करें तो देखो ये हमारा जो है थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, यानी कि सिंपल ही है, ज़्यादा हमारा हार्ड नहीं है, पर इसमें याद करने वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा है। और आप लोग अभी इलेवन ट्वेल्थ से आए हो तो याद करने की आदत तो आपको अच्छे से होगी होगी, तो यहाँ पर ज़्यादा आपको कैलकुलेटेड चीज़ें या वैसे कुछ नहीं है, सिंपल चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है। बाकी इस वाले सब्जेक्ट में आप देखोगे ड्रग्स के नाम आपको देखने को मिलेंगे, जो आपको आगे थर्ड फोर्थ सेम में बहुत मिलेंगे। यहाँ पर कुछ आपको ड्रग्स के नाम मिलेंगे, तो उन ड्रग्स के नाम के ऊपर आपको एक स्टार लगा हुआ मिलेगा, यहाँ पे मैं आपको शो कर दूंगा। तो वो जो हमारे स्टार वाले ड्रग है ना, उनको आपको थोड़ा डिटेल्स में पढ़ना है, यानी कि उसके ऐसे वगैरह पढ़ना है, ऐसे मतलब कैसे क्या है, प्रिपरेशन यूज है, ये सारी चीज़ें पढ़नी है। तो उन वाले जो ड्रग्स हैं ना उनको आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे ड्रग्स हैं। तो एक तो आपके लिए यही बोनस पॉइंट हो गया कि ये वीडियो पास कैसे कराएगी, वो वाले जो भी हमारे टर्म है, जो भी ड्रग्स हैं, उन सबको आप पढ़ के चले जाओगे ना तो आपके समझ लो फिफ्टी परसेंट वही वाले ड्रग आपके एग्जाम में आएंगे, तो आप बड़े आराम से पास हो जाओगे उनको करके। बाकी अगर हम यूनिट वाइज देखें इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पर हमारी सेकंड और थर्ड यूनिट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है ये क्योंकि इसमें से क्वेश्चन हमारे ज़्यादा बनते हैं। अब क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से फंसने के चांस हमारे और ज़्यादा वही हो जाते हैं। बाकी अगर बात करें तो फर्स्ट, फोर्थ और फिफ्थ ये हमारी ऐसी यूनिट है जिसमें से एक दो फिक्स क्वेश्चन है, यानी कि आपको पता है यही वाला क्वेश्चन हमारा हर टाइम आ रहा है और यही क्वेश्चन मोस्टली हमारे आने के चांस है, तो ये भी देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है। बाकी जो टू मार्क्स की वीडियो है जो हम इसके बाद बनाएंगे आपके एग्जाम से पहले, तो वो तो आपके लिए एज अ ब्रह्मास्त्र निचोड़ की तरह काम करने वाली है, तो वो आप देख लेना। बाकी दो वीडियो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, एक है how to pass in pharmacy जो मैंने बना रखी है, यहाँ पे आपको शो हो जाएगी, उसको जाके आप जरूर देख लेना। बाकी EXAM ANSWER WRITING की हम कैसे मतलब एग्जाम वगैरह में अपनी क्वेश्चन वगैरह को लिखेंगे, तो उस पर भी ऑलरेडी एक वीडियो डन है, तो वो वीडियो जाके आप जरूर से जो है चेकआउट कर लेना, जिससे आपका एग्जाम बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ बातें थी हमारे इस वीडियो के बारे में। बाकी चलिए अब जो है क्वेश्चन, यूनिट वाइज हम जो अपने क्वेश्चनों को यहाँ समझते हैं। तो अगर हम यूनिट फर्स्ट के बारे में बात करें यहाँ पर, तो ये हमारे क्वेश्चन है, तो इनको समझते हैं। लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है Akash कुमार और स्वागत करता हूँ मैं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। बाकी एक क्वेश्चन आप लोगों से जो आपको कमेंट्स में लिख के बताना है कि inorganic chemistry को आप कैसे डिफाइन करोगे, तो आपको inorganic chemistry को डिफाइन करके नीचे बताना है कैसे करोगे। केमिस्ट्री को तो नॉर्मली सब कर देते हैं, inorganic chemistry को करना है तो इसको कैसे करोगे। बाकी फार्मास्यूटिकल वर्ड आगे लग जाता है तो इसको मतलब पूरा मतलब क्या निकलता है, तो आपको इस पूरी pharmaceutical inorganic chemistry की डेफिनेशन कमेंट्स में लिख के बतानी है। लिखना जरूर, अगर कभी याद आती है तो आप अच्छे करके आ सकते हो। बाकी अगर हम यूनिट फर्स्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पर हमारे दो ऐसे क्वेश्चन है जो मोस्ट इंपोर्टेंट है और मोस्टली टाइम हमारे एग्जाम में यही वाले देखने को मिलते हैं। तो पहला हमारा द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, define the term impurity. Impurity हमारी क्या होती है, then discuss about the various sources of impurity in pharmaceutical science, यानी कि जो हमारी फार्मेसी है उसके अंदर सोर्स ऑफ इंप्योरिटीज क्या है, ये वाला क्वेश्चन मोस्ट टाइम हमारा आता है।
और कई बार इसी में एडिशनल बन के आ जाता है मेथड टू मिनिमाइज देम, यानी कि कुछ बार ये आता है, मोस्टली हमारा यहीं तक क्वेश्चन आता है यहाँ तक, लेकिन कई बार आ जाता है कि इनको हम मिनिमाइज कैसे करेंगे मेथड को, तो ये भी आप अच्छे से देख लेना। तो ये हमारा पूरा फर्स्ट क्वेश्चन बन के आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग में कई बार आया है, 10 मार्क्स में भी आया है कि इंप्योरिटीज क्या है, सोर्सेज ऑफ इंप्योरिटीज क्या है हमारी, और मेथड टू मिनिमाइज, उनको हम मिनिमाइज कैसे कर सकते हैं। बाकी सेकंड क्वेश्चन की इसमें बात करें तो explain the principle and reaction involve in the limit test for arsenic along with its apparatus. तो हमारे जो आर्सेनिक वाला जो है ना लिमिट टेस्ट, हमारा लिमिट टेस्ट मोस्टली हमारे आते हैं, तो आर्सेनिक वाले जो लिमिट टेस्ट है वो हमारा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें एक हमारा अपरेटस भी है, तो उस अपरेटस को इंक्लूड करके आपको ये वाला लिमिट टेस्ट लिखना होगा और ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्राई करूंगा मैं, अगर सॉल्व करा सकता हूँ तो आपको सॉल्व भी करा दूंगा, तो यही वाली चीज़ें आपको करनी है। तो ये हमारे दो क्वेश्चन हो गए, मोस्टली हम यही आते हैं। अब कई केस में क्या होता है, आर्सेनिक वाला अगर मान लो पिछले साल आया, ये साल आया है, कई बार अगर इसका अल्टरनेट देते हैं तो कई बार आपको क्या कहेंगे, आयरन वाला दे देंगे लिमिट टेस्ट फॉर आयरन, या फिर लिमिट टेस्ट फॉर क्लोराइड दे देंगे, या हैवी मेटल वगैरह वाला भी दे देते हैं। तो इन क्वेश्चनों पर आप थोड़ा नजर डाल लेना, मोस्टली हमारा ये आता है। तो ये वाला तो हमारा कंपलसरी है कि इंप्योरिटी वाला आता ही आता है, बाकी आर्सेनिक वाला भी आता है, बाकी अगर ये नहीं आता अल्टरनेट में देन हमारा आयरन या क्लोराइड किसी एक के लिए आ सकता है। तो ये हमारे थे यूनिट फर्स्ट के, देख लो सिर्फ दो क्वेश्चन आपको इन दोनों को बिल्कुल भी छोड़ के नहीं आना है। बाकी इस वीडियो को लाइक करते हैं, देखते हैं कितने लोग इस वीडियो को मतलब जल्दी लाइक होते हैं, जितनी जल्दी लाइक होंगे हम उतनी जल्दी इसका और सॉल्यूशन वगैरह सुनाना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो वन के लाइक का टारगेट रखते हैं, देखते हैं कितनी जल्दी आप लाइक करते हो। बाकी अगर यूनिट सेकंड के बारे में यहाँ बात करें तो देखो यहाँ पर जो हमारा एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो आता है हमारा डिफाइन बफर आइसोटोनिक सॉल्यूशन। तो जो आइसोटोनिक वाला वर्ड है ना, ये वाला टर्म आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका measurement of tonicity and explain the various method for adjusting tonicity. तो ये टोनिसिटी जो वर्ड है हमारा आइसोटोनिक वर्ड है, ये वाले बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार ये आते हैं। और अगर आपको याद हो pharmaceutics के अंदर भी हमने आपको ये बताया था, तो उसमें भी ये वाला क्वेश्चन हमारा बहुत बार आ जाता है। तो इस क्वेश्चन को आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है, क्योंकि आपके दो सब्जेक्ट के लिए ये आपका काम आने वाला है, pharmaceutics में भी और यहाँ भी आपके ये काम करेगा, ठीक है। बाकी एक और चीज़ मैंने यूनिट में बताना भूल गया, जैसे इसमें कुछ टर्म आते हैं हमारे फार्माकोपिया लिमिटेड क्या होते हैं, तो ये सब आप pharmaceutics में भी पढ़ चुके हो, तो वही अगर आ भी जाता है तो आप बनाकर लिख के आ सकते हो। तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि ये pharmaceutics में भी काम आएगा, तो इस क्वेश्चन को आप बिल्कुल भी मिस नहीं करके आओगे। तो एक क्वेश्चन हमारे यूनिट सेकंड से ये इंपॉर्टेंट हो गया, बाकी मैंने पहले ही बोला यूनिट सेकंड और थर्ड से हमारे मोस्टली क्वेश्चन बनते हैं। बाकी सेकंड क्वेश्चन में अगर बात करें तो यहाँ आता है define anti caring, anti caries agent. तो एंटी कैरीज एजेंट्स को हम डेंटिफ्राइजेस भी एक तरह से बोल सकते हैं, यानी कि डेंटिफ्राइजेस हमारे इसी के अंदर इंक्लूड करता है, ये दोनों ही हमारे दांतों को ठीक करने में हमारी हेल्प करते हैं। तो ये डेफिनेशन है, सिंपल आपको डेफिनेशन लिखते हैं। मेन क्वेश्चन हमारा क्या बनता है, write a role of fluoride in the treatment of dental caries, यानी कि जो फ्लोराइड है उसका रोल क्या होता है हमारे डेंटल कैरीज में। तो ये मोस्टली क्वेश्चन हमारा है वो एग्जाम में आता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको रट्टा लगा लो, चाहे आप लिखकर देख लो, कैसे भी कर लो, ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए। अब इसके अंदर दो हमारे ड्रग आते हैं मेन, सोडियम फ्लोराइड और कैल्शियम कार्बोनेट, ये भी हमारे ट्रीटमेंट में हेल्प करते हैं। तो इनके रेफरेंस में आप पढ़ लेना अच्छे से, इनके बारे में मतलब इन दो ड्रग्स के बारे में भी आप अच्छे से पढ़ लेना। तो ये क्वेश्चन हमारा मेन था इसमें कि डिफाइन एंटी कैरीज एजेंट या dentifrices and write a role of fluoride in the treatment of dental caries. तो कई बार तो हमारा यहीं तक आता है, बाकी ये दो ड्रग आप पढ़ लेना इंक्लूड करके, आपका कभी लॉन्ग में आ सकता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप समझ गए।
थर्ड इसके अंदर हमारा बनता है what is electrolyte replacement therapy. तो इलेक्ट्रोलाइट जो हमारा बॉडी में जब कभी इलेक्ट्रोलाइट की कमी पड़ जाती है तो उस टाइम पर ये रिप्लेसमेंट थेरेपी के लिए यूज़ करते हैं। तो इसके बारे में आप पढ़ लेना क्या कैसे होता है। बाकी इसके अंदर दो ड्रग हमारे आते हैं, sodium chloride and calcium gluconate. इन दो ड्रग के बारे में आप डिटेल्स में थोड़ा स्टडी कर लेना, अंदर क्या कैसे होता है, प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं, रिएक्शन क्या है, यही सारी बात है, ठीक है। बाकी अगर यहाँ पर हम फोर्थ क्वेश्चन के बारे में बात करें, इसमें शॉर्ट नोट आपको लिखना है दो तीन के ऊपर, जो कई बार एग्जाम में चांस है कि आ सकते हैं। पहला हमारा है हेंडरसन हैसलबच इक्वेशन, जिसको हम बफर इक्वेशन के नाम से जानते हैं। तो ये हमारी एक आध बार सीटेक्स में भी पूछ लेते हैं, मोस्टली हमारी इनऑर्गेनिक में आती है, अच्छे से इसको देख लेना। फिर हमारा ओ आर एस के ऊपर टू मार्क्स में या फाइव में आता ही आता है, ये हमारा मोस्ट इंपोर्टेंट की लिस्ट में मैं डाल देता हूँ, क्योंकि ओ आर एस का अगर आपका लॉन्ग में नहीं आएगा तो दो नंबर में तो आपका आना ही आना है कि ओ आर एस क्या है, उसकी कंपोजिशन यानी कि कौन कौन सी एलिमेंट मिलकर हमारे ओ आर एस को बनाते हैं। फिर कई केस में physiological acid base acid base balance आ जाता है, तो इसको आप चेकआउट कर लेना। तो देखा जाए ओवरऑल तो हमारे यहाँ पर ये दो क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, उसके बाद हमारा ओ आर एस वाले एक इंपोर्टेंट में आता था, बाकी ये वाले हमारे आ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद एक क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के इस तरह आ जाता है, जो मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि discuss the physiological role and disease condition due to imbalance of calcium. अब आपको पता है कि अगर कैल्शियम की कमी होगी तो भाई हमारी बॉडी में कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है। एक तो कैल्शियम हड्डियों के लिए होता है, तो यहाँ पर हमारा वो तो अभी रोल है नहीं, तो मेन हमारा क्या है दांतों में प्रॉब्लम के लिए हमारा आता है। तो एक तरह से देखा जाए डिसीज कंडीशन इंबैलेंस कैल्शियम कौन सी होगी, वही होगी हमारी वही बॉडी में दांतों के लिए एंटी कैरीज एजेंट यूज़ करेंगे, फ्लोराइड वगैरह यूज़ करेंगे, तो वही थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन आता था, तो उसी को हमारा ये जो पहले हमने रोल ऑफ फ्लोराइड ये सब है ना, इन्हीं क्वेश्चनों को बना के आप यहाँ पर लिख के आ सकते हो। तो देखा जाए यहाँ तीन चार क्वेश्चन आपके यूनिट सेकंड में इंपॉर्टेंट वाले बन जाते हैं। अब अगर बात करते हैं यूनिट थर्ड के बारे में, तो देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है हमारा डिफाइन एसिडिफायर। तो एसिडिफायर्स हमारे इंपॉर्टेंट होते हैं और इसके अंदर हमारा अमोनियम क्लोराइड जो ड्रग है स्टार वाला है, तो इसके ऊपर आप सारी बातें पढ़ लेना, preparation, properties and assay and uses of ammonium chloride. तो ये इंपॉर्टेंट है। इससे भी ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट हमारे लिए वो हमारा आता है एंटासिड वाला। तो what is antacid क्या होते हैं, जो पेट में आपके गैस वगैरह बन जाती है और जलन होती है तो उसी को ये शांत हमारे करते हैं। तो antacid and describe the ideal properties, ideal properties वाला क्वेश्चन कई बार आया है कि write about the ideal properties of antacid, ये हमारा इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद यूजेस तो आप अच्छे से बता ही दोगे। बाकी इसके अंदर जैसे आप एंटासिड के बारे में पढ़ोगे तो सोडियम बाइकार्बोनेट, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, ये दो ड्रग हैं, तो इनके बारे में आप अच्छे से पढ़ लेना। सोडियम बाइकार्बोनेट हमारा स्टार वाला ड्रग है, तो इसको तो आप बिल्कुल भी मिस मत करना, ठीक है। तो ये हमारा एंटासिड के बारे में हो गया। अब अगर थर्ड क्वेश्चन देखें तो ये भी हमारा यानी कि इसमें सेकंड और थर्ड ये दो क्वेश्चन हमारे लिए मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाते हैं, बाकी ये वाला भी आप अच्छे से देख लेना। तो थर्ड में हमारा आता है वाटर एंटी माइक्रोबियल। अब कई बार एंटी माइक्रोबियल जो है एंटी इन्फेक्टिव एजेंट नाम से भी जानते हैं, ये पढ़ना। बाकी इसके अंदर हमारे चार ड्रग ऐसे हैं जो बार बार एग्जाम में हमारे आते रहते हैं, दो स्टार वाले हैं, दो हमारे ऐसे भी हैं। तो कई बार क्या होता है लोग मतलब स्टार स्टार को ही कर जाते हैं, एक आधा से छोड़ देते हैं, तो वो भी मैंने यहाँ लिख दिया है। तो चार ड्रग हैं जिनके बारे में आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। पहला हमारा हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, फाइव मार्क्स में भी कई बार एच पी टी या अलग से सेवन मार्क्स में अलग से आता है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड हो गया, पोटेशियम परमैंगनेट वाला तो बहुत ही बार आया है हमारा मतलब मोस्टली टाइम ये आ जाता है बदल के। फिर बोरिक एसिड भी हमारा आया, क्लोरिनेटेड लाइम, इसको क्लोराइड लाइम भी बोल देते हैं कई बार। तो ये चारों को आप अच्छे से पढ़ लेना, थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, लेकिन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से करके जाना। फिर लास्ट हमारा यहाँ आता है डिफाइन कैथार्टिक्स, कैथार्टिक्स के बारे में आता है and write the account of kaolin and bentonite, तो ये आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। तो ये यूनिट थर्ड हो गया, इसमें हमारे दो मेन क्वेश्चन यहाँ हो गए। अब अगर हम यूनिट फोर्थ के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारा आता है वो आता है हमारा डिफाइन हेमेटिनिक्स। तो हेमेटिनिक्स के बारे में यहाँ पर आपको बताना होगा। बाकी write preparation and assay of ferrous sulphate, ferrous sulphate हमारा इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसी के ऊपर हमारा आ जाता है। तो ये हमारा एक इंपॉर्टेंट वाला यहाँ पर ड्रग हो, अ, क्वेश्चन हो गया। उसके बाद कई केस में एक्सपेक्टोरेंट के बारे में आ जाता है, ज़्यादा नहीं आता लेकिन आ जाता है। तो and give the, uh, preparation properties assay and use of ammonium chloride, तो इसको आप कर लेना क्योंकि आपके दो क्वेश्चन में ये हेल्प करेगा। एक आपके एसिडिफायर्स के अंदर भी हमारा यहाँ हेल्प कर रहा है, दूसरा हमारा यहाँ एज अ एक्सपेक्टोरेंट भी हमारा ये हेल्प कर रहा है। तो दोनों के प्रॉपर्टीज और प्रिपरेशन पढ़ लोगे तो भाई दोनों में ये चीज़ हमारी काम आएगी, ठीक है। ऐसे यूजेस सब हमारा यही हो गया, तो इसको आप अच्छे से कर लेना। ये क्वेश्चन एक तरह से सेम ही हो गया, बाकी एसिडिफायर और एक्सपेक्टोरेंट की डेफिनेशन ही आपको याद करनी है। चलिए अब अगर यहाँ और देखें हम यूनिट फोर्थ के क्वेश्चनों को, तो जो हमारा पॉइजनिंग एंड एंटीडोट वाला क्वेश्चन है, इसमें से हमारे क्वेश्चन बन के आ जाते हैं। तो, तो यहाँ पे आता है डिफाइन एंटीडोट क्या होता है and write a brief account on sodium thiosulphate के बारे में बताना है, स्टार वाला ड्रग है। और इधर discuss in details about the cyanide poisoning, poisoning हमारी और भी होती है लेकिन साइनाइड पॉइजनिंग हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डेंजरस वाली हमारी पॉइजनिंग होती है, बाकियों को आप नॉर्मल कर सकते हो। तो इसको ट्रीट कैसे करेंगे वो, बाकी एक जनरल भी हमारा मेथड आता है जनरल ट्रीटमेंट, तो उसको भी आप एक बार नजर डाल लेना कि कैसे हम ट्रीट करते हैं, ठीक है, ये चीज़ देख लेना। बाकी कई बार जो है एमेटिक्स और एस्ट्रिंजेंट के बारे में आप थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेना, एक आध बार आ जाता है। अब अगर हम यूनिट फिफ्थ के बारे में बात करें तो यहाँ पर एक क्वेश्चन हमारा है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा बन के आता है मोस्टली टाइम, वो आता है डिफाइन रेडियो फार्मास्यूटिकल्स क्या होता है कैसे, और उसके बाद यहाँ पर आता है elaborate their storage condition, precautions, pharmaceutical application of radioactive substance. तो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के जो फार्मास्यूटिकल एप्लीकेशंस है ये हमारे बहुत बार आए कि इनके एप्लीकेशंस क्या होते हैं ये आपको पढ़ने हैं। बाकी प्रिकॉशन क्या है, हैंडलिंग क्या है, स्टोरेज कैसे करेंगे, और यही सारी बात है। मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारी इसकी एप्लीकेशंस होते हैं कि ये हमारे लिए काम क्यों आ रहे हैं, क्योंकि स्टार्टिंग आप लोग की सेमेस्टर तो रेडियो फार्मास्यूटिकल एक्चुअल में हमारे लिए काम क्यों आ रहा है उस पर क्वेश्चन आ जाता है। उसके बाद कई केस में अल्फा बीटा गामा जो रेज होती हैं इनके शॉर्ट नोट लिख लेना, प्रॉपर्टीज इनकी थोड़ी डेफिनेशन, और शॉर्ट में भी कई बार आता है तो नंबर में इनके डेफिनेशन या मेजरमेंट ऑफ रेडियो एक्टिविटी, इसको कर सकते हो तो करके देख लेना, मोस्ट हमारा यही इंपॉर्टेंट है, एक आध बार ये भी हमारा फंस जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन हो गए। अब अगर हम टोटल देखें, टोटल मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके अंदर कौन से, तो एक क्वेश्चन ये हो गया, दो तीन यहाँ पर हो गई, और यहाँ देखा जाए तो चार हो गया हमारा हिमेटिक्स वाला ज़्यादा हो गया, फिर पाँच छः क्वेश्चन हो गए यहाँ पर, इसको भी चलो काउंट कर लेते हैं, सात हो गए। फिर यहाँ पर देखा जाए आठ ओ आर एस को ले लेते हैं हम, और नौ ये ले लेते हैं यहाँ पर, और अगर इधर देखा जाए दस ग्यारह और यहाँ बारह तेरह, यानी कि लगभग देखा जाए तेरह क्वेश्चन, दो और देखा तो टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन हमारे लगभग यहाँ पर भी निकल के आते हैं। तो ये पंद्रह क्वेश्चन हमारे जो रेड वाले इस तरह लगे हुए हैं, इन पंद्रह क्वेश्चन को अगर आप अच्छे से करके जाते हो आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता। आप इन क्वेश्चनों को पूरा चाट जाओ, रट जाओ, कुछ भी कर जाओ, ठीक है। तो ये थी हमारी inorganic chemistry, और इन पंद्रह क्वेश्चनों को आप करके जाते हो बड़े आराम से आप पास हो जाओगे। तो बस यही था इसके बारे में। बाकी क्वेश्चन वाइज हम इनको सॉल्व करें कि डायरेक्ट आपको चैप्टर वाइज प्रोवाइड करते हैं, कमेंट्स में लिख के बता दो। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बता दो। बाकी इस वीडियो को लाइक कर देते हैं, देखते हैं कितने लोग इसको कितना ज़्यादा पहुंचाते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।